तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि PHYSICAL PROPERTIES किसकी, PERIODIC TABLE की। जो PERIODIC TABLE होता है उसकी कुछ PHYSICAL PROPERTIES होती हैं, कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो आज हम थोड़ी PHYSICAL PROPERTIES कुछ लेते हैं, उसके बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। सिंपल है शुरू की, जैसे पहले जो अपने पास एटॉमिक रेडियस आती है वो क्या होती है, किसी एटम की रेडियस कितनी होती है। तो एक्चुअली जो एटम होता है वो बहुत स्मॉल होता है, और दूसरी तो उसका जो मेजरमेंट है उसका लेना बहुत मुश्किल हो जाता है। वहीं अगर दूसरी बात देखो तो <clears throat> इसका न्यूक्लियस कहीं बीच में कॉन्सेंट्रेटेड होता है, उसके अराउंड जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो रिवॉल्व करते हैं ऑर्बिट्स में, तो एक क्लाउड सा एक फॉर्मेशन क्रिएट कर लेता है। जब एक क्लाउड फॉर्मेशन क्रिएट कर लेता है तो इसमें इसका मेजरमेंट, इस रेडियस का मेजरमेंट लेना बहुत मतलब नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाता है, ठीक है। जैसे शुरू में इसका एक एजम्पशन लेके भाई लिया भी था कि भाई शायद कि इतनी इसकी रेडियस हो सकती है, पर ये एक्यूरेट नहीं है, ठीक है। ये, ये एक माना गया था लेकिन ये एक्यूरेट नहीं है। तो इसका एक दूसरा तरीका साइंटिस्टों ने खोजा कि अगर दो एटम, अगर दो एटम लें, दो एटम आपस में एक बॉन्ड बना ले, एक बॉन्ड के थ्रू वो जुड़ जाए, एक एटम यहाँ मान लो इसको ज़रूरत है, वो ये आपस में जुड़ गए, ठीक है। दो एटम आपस में कोई सी बॉन्ड के थ्रू जुड़ गए, तो अगर हम उस बॉन्ड की लेंथ पत-, पता चल जाए अपने को कि उस बॉन्ड की लेंथ कितनी है, तो हम उसका हाफ करके इजीली बता सकते हैं भाई उस एटम की रेडियस कितनी है। तो बस इस तरीके से हम इसके बाद साइंटिस्टों ने बस ये एक तरीका होता है भाई दो एटम की जो किसी बॉन्ड की फॉर्मेशन जुड़े होंगे तो उस बॉन्ड लेंथ को पहचान लो भाई कितनी इस बॉन्ड लेंथ है, और इस बॉन्ड लेंथ का हाफ कर लो तो एक एटम की रेडियस हम जान सकते हैं। तो इस वैसे जो होता है ये बॉन्ड, इसको कोवलेंट बॉन्ड या मेटेलिक बॉन्ड भी कहते हैं। तो इस बॉन्ड के थ्रू हम जान सकते हैं कि भाई दो एटम की, एक एटम की रेडियस कितनी है, ठीक है, सिंपल। दूसरा इसमें आता है आयनिक रेडियस। आयनिक रेडियस क्या होता है? एक्चुअली जो आयन्स होते हैं वो क्या होते हैं, अगर आप किसी एटम में से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाए, है ना, मान लो कि ये एटम है और इससे एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, जैसे एक इलेक्ट्रॉन निकलता है इस पर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज कि भाई इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया है, इसको इलेक्ट्रॉन चला गया है और इस पर आ गया चार्ज कि मुझे इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, ये ये हो जाता है कैटाइन। और अगर किसी एटम पे, किसी एटम को एक इलेक्ट्रॉन मिल जाता है एक्स्ट्रा, कहीं से एक इलेक्ट्रॉन इसको एक्स्ट्रा मिल जाता है, तो ये इलेक्ट्रॉन के रूप में हो गया धनी, बलवान, पावर, तो ये हो जाता है नेगेटिव, जिसको हम एनाइन कहते हैं, ठीक है। जब कैटाइन और एनाइन, जब आयंस आपस में बॉन्ड बनाते हैं और उस बॉन्ड की मतलब ये जैसे मान लो कि एनाइन और कैटाइन आपस में इन्होंने एक बॉन्ड बनाया। अब इन दोनों की जो बॉन्ड है उसकी लेंथ जान लो कि कितनी लेंथ है, वापस उसका हाफ कर लो तो हो जाती है आयनिक रेडियस। ठीक है, सिंपल। एटम, दो एटम जुड़े, उनकी बॉन्ड लेंथ देखो, उसका हाफ कर लो, उसकी रेडियस पता चल जाएगी। आयनिक रेडियस, दो आयन जो कैटायन और एनायन होते हैं इनकी देखो जुड़ गए जिससे, और इसको हाफ कर लो, ये हो गया इसका आयनिक रेडियस। तो ये तो सिंपल था। अब जो नेक्स्ट आता है वो तो IONIZATION ENTHALPY, वो थोड़ा सा इनसे तो बेटर ही, ये तो सिंपल सा था, उसमें थोड़ा समझने के लिए है भी। एक PERIODIC TABLE में IONIZATION ENTHALPY किस तरफ मूव करते हैं तो बढ़ती है और किस तरफ मूव करते हैं तो घटती है। ठीक है ना। तो तीसरा आता है IONIZATION ENTHALPY। तो सबसे पहले तो हम जानते हैं कि आयोनाइजेशन जो ENTHALPY होती है वो होती क्या है। जैसे आप यहाँ पर कोई एटम है, ये अपने पास बीच में कहीं न्यूक्लियस है, ठीक है, ये न्यूक्लियस है, उसके अराउंड ये ऑर्बिट्स हैं, सेल, सॉरी सेल है। ठीक है, अगर किसी सेल से एक इलेक्ट्रॉन को हम निकालें, किसी एटम में, किसी एटम में से किसी एक इलेक्ट्रॉन को हम निकालें, तो इस इलेक्ट्रॉन को निकालने में कितनी एनर्जी हमारी लग गई, वही, वही एनर्जी कहलाती है IONIZATION, IONIZATION ENTHALPY। ठीक है, तो ये होती है IONIZATION ENTHALPY और ये हमेशा पॉजिटिव में होती है। आगे बताएंगे कैसे होती है पॉजिटिव में। तो एक्चुअली किसी एटम में से किसी इलेक्ट्रॉन को निकालना है और उसमें कितनी एनर्जी लग रही है, वही एनर्जी होती है IONIZATION ENTHALPY। अब इसको थोड़ा और डीपली समझने की कोशिश करते हैं। जो एक एटम होता है ना, एक एटम होता है, इसके अराउंड सेल्स होते हैं, सेल्स में इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये एन वन सेल होता है, ये एन टू, ठीक है ना, ये वन एस, ये टू एस, टू पी, तो ऐसे सेल होते हैं। और जो न्यूक्लियस होता है जिसमें पॉजिटिव चार्ज होता है, और जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इनके बीच में एक फोर्स, एक फोर्स लगता है, वो होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, जिसे ये बंद के रहते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स। ठीक है, जिसे न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन आपस में बंद के रहते हैं, उसको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहते हैं। एक्चुअली इसके अलावा दो फोर्स और भी हो सकते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में एक अट्रैक्शन फोर्स होता है, और जो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन और जो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन होता है उनके बीच में रिपल्सन फोर्स। जैसे मैग्नेट होता है ना, अगर नॉर्थ पोल और साउथ पोल लेंगे तो अट्रैक्ट करेंगे, और दो अगर सेम पो, पोल लेते हैं तो रिपल करेंगे। वैसे ही इसमें होता है, नेगेटिव नेगेटिव आपस में रिपल करेंगे और पॉजिटिव नेगेटिव अपने आप को अट्रैक्ट करेंगे।
लेकिन इसमें क्या होता है कि जो जो अट्रैक्टिव फोर्स होता है ना, वो मोर पावरफुल होता है। रिपल्स रिपल्सिव फोर्स की बजाय ये ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है, क्योंकि इससे जो न्यूक्लियस जो होता है ना, वो एक जगह स्टेबल होता है है ना? ये स्था, एक जगह स्टेबल होता है, इस कारण क्या होता है, ये इज जो इसका जो फोर्स होता है वो ज़्यादा अट्रैक्टिव ज़्यादा मतलब ज़्यादा अट्रैक्शन फोर्स लगता है। वहीं अगर हम रिपल्सन फोर्स की बात करें तो किसमें लगेगा? इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच में। अब जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो न्यूक्लियस के अराउंड रिवॉल्व करते रहते हैं कंटिन्यूली। अब जैसे रिवॉल्व करेंगे तो ये एक पोजीशन पर तो रहेंगे नहीं, ना ही ये स्टेबल रहेंगे। तो स्टेबल नहीं रहेंगे तो that means जो रिपल्सिव फोर्स होता है वो बहुत कम होता है, नेगलेक्ट कर देते हैं ये इसके अराउंड रिवॉल्व करते हैं, लेकिन होता है लेकिन बहुत नेगलेक्ट की इक्वल होता है। तो इसका मतलब अट्रैक्टिव फोर्स ज़्यादा होता है और रिपल्सिव फोर्स कम होता है। ठीक है, अब हम थोड़ा सा एक एग्जाम्पल लेके देखते हैं, उसमें से समझ में आएगा और क्लियरली समझ में आएगा। अगर अगर एक तरफ हम लिथियम लेते हैं, छोटा सा एग्जाम्पल, एक तरफ लिथियम लेते हैं, एक PERIODIC TABLE में देखो इस तरफ एस ब्लॉक होता है, इस तरफ ग्रुप और इस तरफ चलता है अपने पीरियड। तो एस ब्लॉक, डी ब्लॉक और पी ब्लॉक, ठीक है ना। PERIODIC TABLE तो आपको पता ही होगा। तो लिथियम और इस तरफ ले लेते हैं बेरिलियम। लिथियम होते हैं थ्री इलेक्ट्रॉन्स, इसमें होते हैं फोर इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। ये पॉजिटिव चार्ज, और इसके अंदर कितने प्रोटॉन होंगे, थ्री। तो जो इसके दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे वो तो आएंगे वन एस में, दो इलेक्ट्रॉन तो इसमें आ गए, और जो एक जो इलेक्ट्रॉन आ गया वो आ गया इसमें, ठीक है। वहीं हम बेरिलियम की बात करें तो एक इलेक्ट्रॉन इसमें आ गया और दूसरे इलेक्ट्रॉन टू एस में आ गए, ठीक है। ये हो गया प्लस फोर। अब इसको समझने की ट्राई करते हैं। अब देखो जो इसका जो, जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के जो पास सबसे ज़्यादा जो पास सेल होगा उसके ऊपर ही सबसे ज़्यादा फोर्स लगेगा, और जैसे जैसे इसकी न्यूक्लियस या इसकी सेल की जो डिस्टेंस है वो बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे क्या होगा, इसका फोर्स थोड़ा वीक होना चालू हो जाएगा ना, कि भाई कितनी दूर तक ये अपना जो न्यूक्लियस है कितने दूर तक इलेक्ट्रॉनों को बांध के रखेगा, ठीक है। तो जितना पास उतनी एनर्जी, जितना दूर उतनी कम एनर्जी, उतना कम फोर्स होगा एक्चुअली, ठीक है। अब देखो जो फर्स्ट सेल इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, सबसे पास है न्यूक्लियस के, तो इस पर बहुत ज़्यादा पावर होगी, यहाँ पे बहुत ज़्यादा फोर्स होगा। वहीं अगर हम सेकंड सेल की बात करें तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, इसकी तुलना में इस पर कम फोर्स लगेगा, लेकिन हाँ लगेगा ज़रूर।
वहीं और इसमें हो गए प्लस थ्री, जो न्यूक्लियस की जो पावर है वो है प्लस थ्री, ठीक है। लिथियम का जो कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं थ्री, और प्रोटॉन कितने होंगे प्लस थ्री, तो इसकी पावर होगी प्लस थ्री। वहीं अगर हम बेरिलियम की बात करें तो बेरिलियम फर्स्ट में आ गए, फर्स्ट वन एस में टू इलेक्ट्रॉन और टू एस में टू इलेक्ट्रॉन। लेकिन अब इन दोनों में देखें तो ज़्यादा फोर्स किस में लग रहा है, ज़्यादा मतलब एनर्जी किस में लगेगी एक इलेक्ट्रॉन को निकालने में, है ना। वहीं अगर आप देखो तो इसमें देखो प्लस थ्री, मतलब प्लस थ्री प्रोटॉन की पावर लग रही है और यहाँ प्लस फोर की पावर की, प्लस फोर प्रोटॉन की पावर लग रही है। सेल, सेल भी देखो सेम ही है, वन और टू, वन और टू, ठीक है। लेकिन बस एक बात रह गई कि इसमें जो है प्लस थ्री प्रोटॉन का फोर्स लग रहा है, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो जनरेट कर रहा है वो प्लस थ्री तीन इलेक्ट प्रोटॉन कर रहे हैं, वहीं इसमें चार प्रोटॉन कर रहे हैं, फोर प्रोटॉन कर रहे हैं। तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन है इसकी तुलना में इसको निकालने में कम एनर्जी लगेगी बजाय इसकी, ठीक है, क्योंकि जो इसकी न्यूक्लियस की जो पावर है वो कम है इसके कंपैरिजन में, और जो सेल है वो सेम है, ये सेकंड सेल है, ये वन और ये सेकंड सेल है, तो इसमें ज़्यादा पावर लगेगी और इसमें कम पावर लगेगी। इसका मतलब अगर आप PERIODIC TABLE देखो तो PERIODIC TABLE में अगर यहाँ से आप लेफ्ट टू राइट चलोगे तो IONIZATION ENTHALPY है जो इंक्रीज होगी, ठीक है ना। एक PERIODIC TABLE में अगर आप लेफ्ट टू राइट चलोगे तो जो आयनाइजेशन एनर्जी होगी वो ENTHALPY, सॉरी जो ENTHALPY होगी, जो एनर्जी मान लो, वो इंक्रीज होगी, ठीक है। तो एक एग्जांपल से आपको ये शायद आई थिंक क्लियर हो गया होगा। हाँ, इसमें काफ़ी एक्सेप्शन भी होते हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो ऑर्बिटल्स में होते हैं, ठीक है ना। एक सेल में टोटली इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे, ये ऑर्बिटल्स में होते हैं, जैसे two P, three S, three P, three D, तो उनका भी इफेक्ट होता है, जिसके कारण थोड़ी सी इसमें क्या होता है एक्सेप्शन भी क्रिएट होते हैं एक PERIODIC TABLE के अंदर, वो भी समझेंगे, ठीक है। तो ये बात आई थिंक आपको क्लियर होगी होगी। अगर आप एक एक PERIODIC TABLE में ऊपर से नीचे आओ, जैसे हेल, जैसे जो अपनी फर्स्ट ग्रुप होता है क्या होता है वो हेलिना, हम ऐसे हेलिना की रब से फरियाद, आपका अलग तरीका हो सकता है। तो अगर हम लिथियम लें एक तरफ और एक तरफ हम सोडियम लें, इसका जो आ, क्या बोलते हैं, आ, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं प्रोटॉन कितने थ्री, और इसमें कहते हैं इलेवन। क्रिएट करके देखते हैं, ये न्यूक्लियस लिया, इसके अराउंड टू इलेक्ट्रॉन्स और एक इलेक्ट्रॉन इधर आ गया। आ, सोडियम को देखते हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स सेकंड सेल में कितने आते हैं, एट इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इसमें eight electron, one two three four, ले ये कितने हो गए, टेन। एक इलेक्ट्रॉन थर्ड सेल में जाएगा थ्री एस में, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन नेक्स्ट सेल में मूव हो जाएगा इसके अंदर। अब बताओ कि ज़्यादा एनर्जी किसको रिक्वायर्ड होगी इलेक्ट्रॉन निकालने में। अगर आप यहाँ देखो तो इसके पास थ्री प्रोटॉन और इसके पास इलेवन प्रोटॉन्स है, ठीक है। अब जो सेकंड सेल है, माना कि भाई तीन है और इसमें इलेवन है, लेकिन जो ये है ये इस पर ज़्यादा फोर्स लगाए रखेगा, ये बात तो है ये। वहीं आप इसमें देखो तो इसको पहले इस पे फोर्स लगाएगा, ए, फर्स्ट सेल पे, फिर सेकंड पे फोर्स लगाएगा और थर्ड सेल में इसको फोर्स लगाएगा, लेकिन यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वो केवल एक ही है, ठीक है ना। यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन्स है, इलेक्ट्रॉन है वो केवल एक ही है, ठीक है, लेकिन ये थर्ड सेल में है, ये बात भी डिपेंड करने वाली है कि ये थर्ड सेल में है। अब क्या होता है कि जो ऑर्बिटल्स होते हैं ना, जैसे वन एस है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन हो गए, अब एक अपवर्ड्स स्पिन करता है और एक डाउनवर्ड्स स्पिन करता है, ये एक पेयरिंग क्रिएट कर लेंगे, एक पेयरिंग क्रिएट कर लेंगे। जब रिवॉल्व करते हैं तो ये एक शील्ड अपने, अपने चारों तरफ एक शील्ड कवर जो होता है ना, एक शील्डिंग इफेक्ट, जैसे शील्डिंग इफेक्ट कहते हैं, ये अपने चारों तरफ एक शील्ड सा आ, एक इफेक्ट क्रिएट कर लेंगे। वैसे ही देखो ये आप सेकंड सेल में आओगे तो टू एस और टू पी ये भी फुल है, तो ये अपने भी अपने राउंड एक शील्डिंग इफेक्ट क्रिएट कर लेंगे। वहीं अगर आप एक इलेक्ट्रॉन जो देखो एक्स्ट्रा में है, तो इस एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन के कारण ये एक तो ये सिंगल है और ठीक है, और एक अलग से सेल में ये रह रहा है, तो ये यहाँ पर क्या होगा, जो सोडियम है जो अपने पास Na है वो, वो थोड़ा अनस्टेबिलिटी फील करेगा, ठीक है ना, इसके कारण ही थोड़ा सा अनस्टेबल होगा क्योंकि ये सिमेट्री एक्वायर नहीं कर रहे हैं, ये एक जैसे नहीं हो रहे हैं, इस कारण ये क्या करेगा, थोड़ी सी अनस्टेबिलिटी फील करेगा। तो थोड़ी स्टेबिलिटी क्रिएट करने के लिए ये इलेक्ट्रॉन को ईजिली रिलीज करने देगा, ठीक है, इस इलेक्ट्रॉन को ही ईजिली रिलीज करने देगा ताकि मैं थोड़ा सा मोर स्टेबल हो जाऊं। तो इसका मतलब हुआ ये तो जो ये अपना न्यूक्लियस है Na का, वो इसको ईजिली रिमूव करने के लिए तैयार है, लेकिन ये ईजिली रिमूव करने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि इसके बहुत पास है ये सेल, इससे दूर है लेकिन और एक ही है। तो इसके अंदर जो IONIZATION ENTHALPY होगी, जो एनर्जी होगी वो कम लगेगी, क्योंकि इसमें तो न्यूक्लियस भी राजी है कि भाई ले जाओ इसको, इसमें तो न्यूक्लियस भी राजी है, लेकिन इसमें ये न्यूक्लियस राजी नहीं क्योंकि इसके पास बहुत नज़दीक है ये सेल, बहुत इन दोनों की डिस्टेंस बहुत कम है, लेकिन इसकी डिस्टेंस ज़्यादा भी हो रही है, पावर भी ज़्यादा लग रही है। तो बस यहाँ पर न्यूक्लियस भी राजी और यहाँ पर जो इसको ले जा रहा है वो भी राजी, लेकिन ये राजी नहीं है इसके अंदर। तो इसका मतलब अगर आप एक PERIODIC TABLE में ऊपर से नीचे आते हुए ग्रुप में ऊपर से नीचे आते हो तो जो IONIZATION ENTHALPY होती है वो डिक्रीज होती है, ठीक है ना। जो IONIZATION ENTHALPY होती है वो डिक्रीज होती है, ठीक है। इसका मतलब अगर PERIODIC TABLE में आप देखोगे तो लेफ्ट टू राइट जाएगी तो इंक्रीज होगी IONIZATION ENTHALPY, और ऊपर से नीचे आएगी तो डिक्रीज होगी। देखो इसमें सेल का रोल होता है, लेकिन इसमें ऑर्बिटल्स के भी रोल होते हैं। ये भी रोल होता है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो सिंगल है या, या पेयरिंग में है, ठीक है ना। ये भी इसमें इंपॉर्टेंट होता है कि भाई सेल फुल फिल है या हाफ फिल है या उसमें केवल एक इलेक्ट्रॉन, तो इसका भी इसमें इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है, है ना। ये ज़रूरी नहीं कि भाई न्यूक्लियस जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है वो कितना लग रहा है, ये भी ज़रूरी होता है कि जो वो ऑर्बिटल्स हैं, जो टू पी थ्री इस टाइप के जो भी ऑर्बिटल्स हैं वो फुल फिल है या वो वो बस बेफालतू में अनस्टेबल कर रहे हैं एटम को, तो ये भी इसमें ज़रूरी होता है। तो इसमें एक्सेप्शन काफ़ी होते हैं, इन्हीं ऑर्बिटल्स के कारण काफ़ी एक्सेप्शन इसमें क्रिएट हो जाते हैं। एक आधा देख लेते हैं ताकि क्लियरली समझ में आ जाए कि हम कौन से एक्सेप्शन की बात कर रहे हैं। अगर आप एक PERIODIC TABLE में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो अपने पास क्या आता है, इस तरफ आता है बेरिलियम और इस तरफ आता है बोरोन, ठीक है। बेरिलियम में होते हैं फोर इलेक्ट्रॉन और बोरोन में होते हैं कितने, फाइव इलेक्ट्रॉन। इससे आपको क्लियरली समझ में आएगा कि IONIZATION ENTHALPY कैसे काम करती है। इसमें न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस हुआ, जो फर्स्ट सेल है इसमें दो इलेक्ट्रॉन आ गए, वन एस, और जो सेकंड सेल है उसमें कितने, टू एस में बाकी दोनों इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। मतलब अगर ध्यान दो तो वन एस, वन एस में दोनों इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, टू एस में भी दोनों इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, मतलब पेयरिंग कर रहे हैं। और जैसे ये पेयरिंग करते हैं तो एक शील्ड सी शील्ड बना लेते हैं अपने अराउंड, ठीक है ना, एक गढ़ सा तैयार कर लेते हैं ताकि कोई भेद ना पाए। तो अब इन पेयरिंग में और इस शील्डिंग इफेक्ट को तोड़ के, इस शील्ड को तोड़ के इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत ही पावर लगती है उसके अंदर। वहीं हम बोरोन की बात करते हैं तो बोरोन फर्स्ट दो इलेक्ट्रॉन है वो तो वन एस में आ जाएंगे, सेकंड जो इलेक्ट्रॉन है वो टू एस में आ जाएंगे, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन और बचता है वो आ जाएगा टू पी में, ठीक है ना। यहाँ जो वन एस होगा उसमें दो इलेक्ट्रॉन आ गए, ठीक है, इसकी पेयरिंग हो गई, टू एस में भी दो इलेक्ट्रॉन आ गए। इसमें ऑर्बिटल का रोल ज़्यादा हो जाता है IONIZATION ENTHALPY में, तभी तभी काफ़ी एक्सेप्शन क्रिएट होते हैं इसके अंदर। और इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन आएगा, ये सिंगल बेचारा। अब देखो ये जो न्यूक्लियस है, ठीक है, इक्वली फोर्स लगाएंगे दोनों ही इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। जैसे इसमें प्लस फोर लगाएंगे तो इसमें प्लस फाइव प्रोटॉन होंगे, इसमें फोर प्रोटॉन है तो इसमें फाइव प्रोटॉन है। पावर इक्वली ही लगाएंगे, ठीक है ना, सेल भी उतनी है, पास में है। लेकिन यहाँ एक बात होती है कि जो अगर इलेक्ट्रॉन ने उस ऑर्बिटल में दोनों जो दोनों जो इलेक्ट्रॉन है वो ऑर्बिटल में आ गए, मतलब वन एस में कितने, एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, ये पेयरिंग कर लेंगे, ठीक है ना, ये पेयरिंग कर लेंगे और अपने अराउंड एक शील्डिंग इफेक्ट क्रिएट कर लेंगे। और वहीं आप टू एस में देखो, अब इस जो बेरिलियम है इसमें कोई सिंगल इलेक्ट्रॉन तो कहीं दिख नहीं रहा, ऑर्बिटल में कहीं खाली इलेक्ट्रॉन तो दिख नहीं रहा, और ये शील्डिंग क्रिएट कर रहे हैं। अब इस शील्ड को तोड़ के इसमें से एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना बहुत ज़्यादा एनर्जी लगेगी, किसी शील्ड को तोड़ के उसमें से एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना बहुत ज़्यादा एनर्जी लगेगी। वहीं हम बोरोन की बात करें तो ठीक है, वन एस में दो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, ठीक है, पेयरिंग कर रहे हैं और शील्डिंग इफेक्ट क्रिएट कर रहे हैं। लेकिन एक इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, वो यहाँ टू पी में जाएगा, टू पी की ऑर्बिटल में जाएगा। टू पी ऑर्बिटल अपना ऐसे होता है वैसे तो, ताकि अब इसमें फर्स्ट में जाएगा, लेकिन ना तो ये पेयरिंग क्रिएट कर रहा है, ना ना ही ये कोई शील्डिंग इफेक्ट क्रिएट कर रहा है, क्योंकि अकेला है, ठीक है। अब इस पे जो इसका जो फोर्स होगा ना, इसमें से जो फोर्स होगा उस पर थोड़ा कम होगा, क्योंकि ये अपने आप के ऊपर कोई शील्डिंग इफेक्ट क्रिएट नहीं कर रहा है। शील्डिंग मतलब शील्ड क्रिएट नहीं कर रहा है, जैसे कोई गढ़ होते हैं ना अपने, जो फोर्ट्स होते हैं उसमें जो दीवार होती है, चारों तरफ दीवार है, वैसे तो ये दीवार क्रिएट कर लेते हैं, लेकिन इस भाई ने कोई दीवार क्रिएट नहीं की, कोई भी खुले में आओ और मुझे लूट के ले जाओ, तो वो वाला सिस्टम हो जाता है। तो और ये क्या कर रहा है, एक सिंगल होके ये इसको थोड़ा सा अनस्टेबल भी कर रहा है। अब अगर ये जो न्यूक्लियस है इस इलेक्ट्रॉन को जाने दे तो ये थोड़ा मोर स्टेबल भी लगेगा अपने को, ठीक है। तो इसलिए क्या करते हैं कि जो बोरोन है इसमें से इस इलेक्ट्रॉन को निकालना, तो इसको अगर इस इलेक्ट्रॉन निकालेंगे थोड़ी कम एनर्जी लगेगी। वहीं इन पेयरिंग को और इन शील्डिंग को तोड़ के, जो इन शील्ड को तोड़ के इलेक्ट्रॉन निकालना, एक तो फोर्ट की दीवारों को तोड़ के हम दुश्मनों को मारे और एक खुले में मारे, तो इजी कौन सा, खुले वाला इजी होगा। तो इसलिए इसमें एनर्जी कम लगेगी और इसमें जो एनर्जी है वो ज़्यादा लगेगी, ठीक है। तो ऐसे बहुत से एक्सेप्शन आएंगे, मोस्टली जो ऑर्बिटल पे डिपेंड करता है कि इलेक्ट्रॉन कहाँ पे है, सिंगल है, पेयरिंग में है, शील्डिंग इफेक्ट क्रिएट कर रहा है नहीं कर रहा। हाँ, सेल का भी इफेक्ट होता है, लेकिन ऑर्बिटल का भी हम मोस्टली देखते हैं। इसमें एक बात और है, वो और देख लेते हैं कि IONIZATION ENTHALPY first, second, third, fourth ये क्या होती है। आप जब एक एटम से, I think ink इसकी गई, तो आप किसी एटम से किसी इलेक्ट्रॉन को फर्स्ट टाइम निकालते हो तो वो हो जाती है फर्स्ट IONIZATION ENTHALPY, ठीक है। जैसे इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालते हो तो उस एटम के ऊपर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, कि भाई पॉजिटिव चार्ज का मतलब होता है कि मुझे इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, नीड है, तो ये हो जाता है कि कैटाइन, ठीक है। जैसे हम लिथियम लेते हैं, जैसे प्लस थ्री है, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो वैसे इसके ऊपर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अगर हम इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद हम सेकेंड टाइम दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालते हैं, कोई दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालते हैं तो वो हो जाता है सेकंड IONIZATION ENTHALPY. उसके बाद अगर हम थर्ड इलेक्ट्रॉन निकालते हैं तो हो जाती है थर्ड IONIZATION ENTHALPY, ठीक है। अब इसमें हम एनर्जी का डिफरेंस देखते हैं। मान लो जैसे हम थोड़ा बड़ा एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे मान लेते हैं प्लस फिफ्टीन वाला अपने पास एटम है, उसमें से इलेक्ट्रॉन है, प्लस फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन होंगे। हमने फर्स्ट इलेक्ट एक इलेक्ट्रॉन निकला, फर्स्ट IONIZATION ENTHALPY, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन निकला। एनर्जी देख रहे हैं हम किसमें कितनी एनर्जी की इंक्रीज होती है। अब जैसे एक इलेक्ट्रॉन इसमें से निकला तो इसमें कितने रह गए, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन, लेकिन जो प्रोटॉन है वो तो फिफ्टीन ही है। तो फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन जो सॉरी फिफ्टीन प्रोटॉन फोर्टीन इलेक्ट्रॉन पे थोड़ा मोर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगाएंगे, क्योंकि भाई एक निकल गया तो अब भाई कोई निकल मत जाना तो और ज़्यादा फोर्स लगेगा। जैसे हम एक इलेक्ट्रॉन और निकाल लेंगे, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन और निकाल दिया तो फिफ्टीन जो प्रोटॉन है वो थर्टीन इलेक्ट्रॉन पर और ज़्यादा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगाएंगे। ऐसे हम फोर्थ आयोनाइजेशन की बात करें तो ज़्यादा ही लगेगा इसके अंदर। इसका मतलब जैसे जैसे हम एक एक इलेक्ट्रॉन निकालते जाएंगे वैसे वैसे एनर्जी भी हमें बढ़ानी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए। पहले निकालेंगे, ठीक है, दूसरा निकालेंगे तो थोड़ी और ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी, तीसरा इलेक्ट्रॉन निकालेंगे थोड़ी और ज़्यादा एनर्जी निकालेंगे। इसका मतलब, इसका मतलब हुआ कि जो फर्स्ट जो IONIZATION ENTHALPY है उसे ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी सेकंड वाले में, उससे ज़्यादा एनर्जी लगाने वाले भाई सॉरी लगानी पड़ेगी थर्ड वाले में, और ऐसे करते करते ये चलता रहेगा। ठीक है, तो बस इस टॉपिक में इतना ही था IONIZATION ENTHALPY। I think आपको समझ में आ गया होगा, मैंने फुली एग्जाम्पल एक्सेप्शन सब कुछ लेके समझा दिया है। आ, इसमें दो और PHYSICAL PROPERTIES बचती हैं, इलेक्ट्रॉन गेन ENTHALPY और इलेक्ट्रोनेगेटिव्स को हम आगे समझेंगे, और, हम्म, I think इसमें आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है।